हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित और JustEV के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज हम बात करेंगे Maharashtra के EV policy को लेकर, जो ऑफिशियली अनाउंस हुआ था जुलाई ट्वेल्थ 2021 को, और जो एक रिवाइज्ड एडिशन है उन्हीं के 2018 के EV policy को लेकर। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो काफ़ी सारे फेम incentives गवर्नमेंट ने, मतलब central government ने अनाउंस किए थे 2015 में, लेकिन because of the state subsidies काफ़ी सारे Maharashtra के अंदर ही EVs हमने देखे थे सेल होते हुए, और इन subsidies को अभी नए तरीके से रिवाइज करके गवर्नमेंट ने अनाउंस किए हैं and these will be valid till thirty first March 2025। Well दोस्तों, ये है JustEV, मैं हूं अमित और इस चैनल के ऊपर हम लोग बात करते हैं सिर्फ EVs को लेकर। अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो चैनल को SCRIBE कर दीजिए, वीडियोस को लाइक कर दीजिए और बने रहिए हमारे साथ ईवी रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर नए EVs को लेकर, तो यहाँ पर काफ़ी सारे जो भी नए EVs है ये सारे के सारे exempted रहेंगे road tax और registration charges को लेकर। यहाँ पर जो state government है उन्होंने अनाउंस किया है कि वो एक subsidy ऑफर करते हैं up to rupees five thousand rupees per kilowatt hour of battery for the first one lakh electric two wheeler buyers. और उसी के साथ साथ maximum subsidy जो state की तरफ से रहेगी that will be rupees ten thousand for a electric two wheeler. मतलब बेसिकली यहाँ पर डिपेंडिंग ऑन द battery और उसी के साथ साथ पर व्हीकल भी एक लिमिट आपको देखने मिलती है। टेक्निकली स्पीकिंग तो ये गुजरात की जो इलेक्ट्रिक पॉलिसी है उसके हिसाब से कंपैरिजन में ये आधा ऑफर किया जा रहा है, और इनफैक्ट अगर हम बात करते हैं तो ये डबल है compare to the earlier Maharashtra's own EV policy. In fact यहाँ पर Early Bird incentive भी गवर्नमेंट ऑफर कर रही है। अगर आप खरीदते हैं एक नया electric two wheeler before December thirty first twenty twenty one, मतलब इसी साल, then you will receive a maximum state subsidy of up to rupees fifteen thousand instead of ten thousand rupees. और यहाँ पर इसका जो मेन बेनिफिट रहेगा that would be for the vehicles which are over two kilowatt hour battery. अब अगर हम एग्जाम्पल के लिए बात करते हैं तो जो ओला की एस वन स्कूटर है उसकी प्राइस टैग है ninety nine thousand nine hundred ninety nine rupees including the FAME two subsidy. लेकिन अगर हम बात करते हैं यहाँ पर Maharashtra की लेटेस्ट EV policy को लेकर और आप वहां पर लेते हो इनका early bird incentive, then Ola S one आपको मिल जाएगी यहाँ पर eighty five thousand four ninety nine के प्राइस पॉइंट के ऊपर। और वहीं पर अगले साल आप इसी स्कूटर को खरीदते हो तो आपको एक्स्ट्रा पाँच हज़ार रुपये देने पड़ेंगे and that would come down to eighty nine thousand nine hundred ninety nine, क्योंकि तब तक तो ये Early Bird स्कीम चली जाएगी and that goes away on December thirty first twenty twenty one. In fact just for your reference, यहाँ पर होंडा एक्टिवा की वन ट्वेंटी फाइव की जो व्हीकल है ऑन रोड मुंबई में उसकी प्राइस आती है ninety seven thousand rupees. Additionally अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर मैन्युफैक्चरर जो भी है electric two-wheelers के, उन्हें भी एडिशनल Incentive मिलता है अप टू ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ अगर वो ऑफर करते हैं मिनिमम फाइव इयर्स की वारंटी battery के ऊपर और एक एश्योर्ड बाईबैक स्कीम भी ऑफर करते हैं। अब चलिए हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक कार्स की। तो Maharashtra की तरफ से जो EV policy 2021 उसके अंदर five thousand rupees per kilo watt hour subsidy आपको मिल जाती है अगर आपकी battery कैपेसिटी है अराउंड थर्टी किलो वाट आवर या उससे नीचे। मतलब आपको बेसिकली subsidy मिलती है at maximum of one lakh fifty thousand rupees. लेकिन यहाँ पर भी Early Bird incentive आपको मिल जाता है। अगर आप एक नया इलेक्ट्रिक कार खरीदते हो Maharashtra में before December thirty first this year, तब आपको ये मैक्सिमम subsidy हो जाती है up to two point five lakh instead of one point five lakh rupees, which is a very good benefit. According to this new EV policy, Maharashtra यहाँ टारगेट कर रहा है कि अपने हिसाब से दस हज़ार इलेक्ट्रिक कार्स को वो subsidy ऑफर करे एंड उनका गोल है कि भाई एटलीस्ट आने वाले दिनों में 2025 तक एटलीस्ट 5% जो नए गाड़ियाँ आएंगे that would be having a electric vehicle registration. और उसी के साथ साथ ये भी नए गवर्नमेंट की तरफ से प्लान है कि बेसिकली जो भी गवर्नमेंट फ्लीट है वहाँ पर भी अप्रैल 22 से जो भी गाड़ियाँ खरीदेंगे वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ खरीदेंगे। Now that's a very good step government की तरफ से। इनफैक्ट गवर्नमेंट ये भी प्लान कर रही है कि 2500 चार्जिंग स्टेशंस सात अर्बन एरियाज में वो सेटअप कर देंगे अगले चार साल में, जैसे कि 1500 charging stations greater Mumbai region में, 500 पुणे में, 150 नागपुर में, 150 नासिक में, 75 in Aurangabad, 30 in Amravati and 20 in Solapur. So मतलब ये काफ़ी इंटरेस्टिंग प्लान है गवर्नमेंट का कि हर जगह पे चार्जिंग स्टेशन सेटअप हो जाए। इनफैक्ट इन्होंने ये भी प्लान किया है कि आने वाले चार मेजर हाईवेज जैसे कि मुंबई पुणे, मुंबई नासिक, मुंबई नागपुर और पुणे नासिक, इन सब के ऊपर भी काफ़ी अच्छे फास्ट चार्जिंग नेटवर्क का भी सेटअप कर दे। यहाँ पर कंपनीज जो ऑपरेट कर रही है चार्जिंग स्टेशंस, उन्हें पहले पंद्रह हज़ार स्लो चार्जर्स के लिए एलिजिबिलिटी मिलेगी करीब up to rupees ten thousand per charger, और वहीं पर फर्स्ट फाइव हंड्रेड जो फास्ट चार्जर्स रहेंगे उन्हें एलिजिबिलिटी मिलेगी up to five lakh rupees per charger, जो एक काफ़ी अच्छी अमाउंट ऑफ एलिजिबिलिटी गवर्नमेंट की तरफ से दी जा रही है। And in fact I think after watching these numbers clearly Odisha government का जो पॉलिसी है वो भी थोड़ा फीका पड़ जाता है। यहाँ पर गवर्नमेंट ने यह भी बताया कि आने वाले अपकमिंग प्रॉपर्टी प्रोजेक्ट जो रहेंगे उसके अंदर कंपलसरी मतलब मैंडेटरी रहेगा कि उनको एक dedicated EV ready charging space रखना पड़ेगा, पार्किंग स्पेस रखनी पड़ेगी, और वो भी up to twenty percent of the residential space जो उस रेसिडेंशियल अपार्टमेंट के अंदर रहेगी। वहीं पर ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर वो इंस्टीट्यूशन और कमर्शियल कॉम्प्लेक्स हो and hundred percent in terms of the government offices. तो ओवरऑल देखा जाए तो मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी पुश किया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से कि भाई हम हमारे स्टेट में ज़्यादा से ज़्यादा EVs को लेके आएंगे और इनको हम अपनाना शुरू कर देंगे। ये था एक कंप्लीट अपडेट Maharashtra की तरफ से EV policy को लेकर। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए जो Maharashtra से हैं, ताकि उनको पता चले कि भाई यहाँ पर किस तरह की आपको पॉलिसी मिल सकती है जिसका आप फायदा भी उठा सकते हो। अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए तो चैनल को लाइक कर दीजिए, और मैं हूं अमित और मैं आपको मिलता हूं हमारे अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।